और होगे हैं है हैं लो स्टूडेंट्स आज की लेक्शर में हम बात करेंगे द्ध्रम रेस्पाइरेशन का मतलब क्या होता है इसमें प्रोसेस कौण कोण से यूज होती है या कोण-कोण से ओर्गन इसमें टेक पार्ट करते हैं इन सभी points के उपर यहां पर बात होगी, सबसे पहला यहां पर process इसमें involved होता है Gaseous Exchange, जो normally हम सभी को पता है कि सांस लेने की जो process होती है, उसमें oxygen को intake किया जाता है और CO2 को release किया जाता है, तो यहां पर इसी process को continue करते हुए हम इसमें पता करेंगे कि simple steps कौन-कौन से use होते हैं उसके बाद हम बात करेंगे कि simple food को breakdown कैसे किया जाता है, यानि हमारी cells में ऐसा क्या होता है, ऐसी क्या activity होती है कि वो food breakdown हो जाता है तो हम यहां पर इस point के उपर second term में बात करेंगे, तो एक बार हम सबसे पहले पढ़ लेती हैं जिसे हम breakdown of simple food कहेंगे, cellular respiration क्योंकि यह थोड़ा सा कम है length में, तो आज के lecture में यह easily चेंज हो जाएगा, तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि oxygen का एक value होता है हमारे सरीर में, पहला सबसे पहले हमें सांस लेने के लिए इसका इस्तिमाल करती है, सांस लेने की process actually है क्या, जब हम सांस लेते हैं तो वो oxygen decompose करती है हमारे खाए गए खाने को, और उसको फिर वो energy में convert करके cell तक पहुचाती है, blood में mix हो करके, अब कैसे उसके बारे में बात करती है, सबसे पहले हमें पता है कि जब हमने digestive system पढ़ा था, उसमें हमने अपने food को glucose में convert कर दिया था, अब glucose में convert करने के बाद ये cell तक पहुच जाता है, बाइस small intestine ये बिलकुल अच्छे से क्या कर लिया गया था, absorb कर लिया गया था, अब यहां से हम ये जो glucose है, ये cell तक पहुच चुका है, और cell तक पहुचने के बाद, cell में present cytoplasm यानि कोशी का द्रव इसे क्या कर लेगी, absorb कर लेगी, वहां पर कुछ mechanism होता है, और इसका further decomposition होता है, और ये pyruvic acid बन जाता है, जिसका formula होता है C3H4O3, ये formula होता है, pyruvic acid का, I repeat, C3H4O3, ये हमारे पास formula होता है, pyruvic acid का, और साथ में यहां पर थोड़ी सी energy release हो जाती है, अब ये जो pyruvic acid है, ये depending upon oxygen amount, तीन तरह के process कर सकता है, सबसे पहले हम उस process की बात करते हैं, जिसमें oxygen बहुत कम होता है, यानि बहुत-बहुत कम, तो उस case में fermentation होगी, जो pyruvic acid है, वो अपने आपको ethanol, carbon dioxide और energy में convert कर लेगा, ये कहलाता है, fermentation, या कह सकते हो, कि यहाँ पर complete absorption नहीं हुआ था, और उसकी वज़े से यहाँ पर oxygen अब्जोर्ड नहीं हो पाई, उसकी वज़े से यहाँ पर क्या बना है, इथेनॉल बना है, और बहुत कम amount में energy मिली है, ज्यादा amount में आपर इथेनॉल मिलता है, उसके बाद हम बात करते हैं, जब insufficient oxygen हो, यानि oxygen तो full amount में मिल रही है, लेकिन हम activity ऐसी कर रहे हैं, जिससे हमें ज़्यादा क्या करनी पड़ रही है, oxygen की requirement जरूर्द पड़ रही है, जैसे हम कोई running कर रहे हो, भाग रहे हो, या exercise कर रहे हो कोई भी, जिम वगारा में, तो वहाँ पर हम देखते हैं कि थोड़े बाद हम ठक जाते हैं, हमारी muscles काम करना अच्छे से बंद कर देती हैं, यह होता है insufficient oxygen की वज़े से, हमारे muscles में जो cells होती हैं, उनमें lactic acid बनना शुरू हो जाता है, lactic acid की वज़े से, जो muscles है, वो contract हो जाती हैं, शिकुड़ना शुरू कर देती हैं, उसकी वज़े से क्या होगा, एक process होती, जिससे हम muscle fatigue कहते हैं, उसकी वज़े से, muscles चीख से काम नहीं कर पाती, और यहां पर lactic acid की वज़े बनता हैं, अब हम बात करते हैं, जिसमें हमें oxygen मिल रही हैं, और अच्छे amount में मिल रही हैं, तो उस case में जो process होगी, वो mitochondria में होगी, और यहां पर हमें जो energy मिलेगी, वो purest form होगी energy की, glucose, simple inorganic compounds में तूट जाएगा, बिल्कुल वैसा ही, जैसा plants के case में हो जाता हैं, जैसा हमने environment में से लिया था इसको, बिल्कुल वैसा ही हो जाता है, simple energy का exchange हो जाता है, carbon dioxide, water और energy में यह convert हो जाता है, I repeat, यहां पर तीन तरह की process होती है, due to lake of oxygen, insufficient oxygen, and full oxygen, absence of oxygen में ethanol बनता है, main component, insufficient oxygen में lactic acid बनता है, main component, और presence of oxygen में main component, carbon dioxide बनता है, और साथ में energy बनती है, तो यह process होती है, किस के साथ, जब हम oxygen add करती है, अब यह oxygen के base पर हम कह सकते हैं, कि respiration दो तरगा होता है, first one, aerobic, and second one, anaerobic, aerobic का मतलब होता है, presence of oxygen, और anaerobic का मतलब है, in the absence of oxygen, ऐसा respiration जो presence of oxygen में होता है, उसे हम aerobic respiration कहेंगे, और ऐसा respiration जो absence of oxygen में होगा, उसे हम anaerobic respiration कहेंगे, इन में difference table कई बार पूछ ली जाती है, जो भी आपको यह arrow से, symbol से, component बनाए गए हैं, पीछे भी हमने कुछ बनाए थे, पैपसिन के बारे में, ट्राइपसिन के बारे में, और protein कहां decompose होता है, अगर small intestine की बात की जाए, या फिर simple stomach की बात की जाए, तो अलग-अलग answer हाएंगे हमारे पास, और उनको आपने ध्यान रखना है, यह option wise question में आ जाती है, जनल नौलेज की question होती है, उसके बाद हम table यहाँ पर study करती है, difference table, aerobic एक तरफ है, और एक तरफ anaerobic है, aerobic के point पढ़ता हूं, take place in presence of oxygen, यह oxygen की presence में होता है, occurs in mitochondria, यह cell के अंदर एक organally होता है, जिससे हम mitochondria कहते हैं, उसमें take place करता है, ends product are CO2 and S2O plus energy, यहाँ पर end product carbon dioxide और water होती है, more amount of energy is released, यहाँ पर ज्यादा amount में energy release होती है, अब हम बात करते हैं, anaerobic respiration की, take place in absence of oxygen, यह ऐसा respiration है, जो oxygen की absence में take part करता है, अकर्सिन, cytoplasm, यह cells में mitochondria में नहीं होता, बलकि उसके liquid में होता है, यानि cytoplasm में, end products are alcohol और lactic acid, end product alcohol होता है, या फिर lactic acid होता है, दोनों ही cases में हमें थकावट महसूज होती है, less amount of energy is released, और इसकी बड़ी वज़े यह होती है, यहाँ पर energy कम release होती है, तो यह कुछ portion थे, जिसमें हमने respiration की बात की, यानि respiration का वो पार्ट जिसमें हम food का decomposition करते हैं, next lecture में हम बात करेंगे, कि respiration होता किस तरह से है, कौन-कौन से organ यहाँ पर take part करते हैं और क्या क्या करते हैं वो, तो कि अल्ड़ करते हैं, अल्ड़ करते हैं, यहाँ बात बात जाएं, तो कि अल्ड़ करते हैं,